नमस्कार दोस्तों, भारत के पास कितने न्यूक्लियर हथियार हैं? किस कैटेगरी में Pakistan हमसे काफी आगे पहुंच गया है? अमेरिका, इजराइल व साउथ कोरिया से किस किस फाइटर जेट की खबरें आई हैं? फ्रेंच नेवी की सबमरीन की क्या रिपोर्ट है? व साथ ही भारत व चाइना के बीच लद्दाख में चल रहे बॉर्डर विवाद में क्या अपडेट हैं? ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अब बात करते हैं भारत और चाइना के बीच लद्दाख में चल रहे बॉर्डर विवाद की, तो इससे जुड़ी कई खबरें सामने आ रही हैं। ताजा सिचुएशन की बात करें तो लद्दाख की गलवान घाटी में चीन के सैनिकों ने भारतीय जवानों पर हमला कर दिया, जिसमें तीन भारतीय सैनिक शहीद हो गए। इसी झड़प में भारतीय जवानों ने भी पांच चाइनीज सैनिकों को दुनिया से अलविदा कर दिया। इस झड़प के दौरान प्रोटोकॉल के अनुसार कोई बुलेट फायर नहीं की गई, बल्कि कंटीले तार वाले लाठी डंडों व पत्थरों से चाइनीज सैनिकों ने अटैक किया था। अभी कुछ दिन पहले ही कई इलाकों में दोनों देशों की आर्मी थोड़ा पीछे हटी है, लेकिन फिर से चाइना इस तरह की हरकत करके इस विवाद को लंबा खींचना चाहता है। जिन सड़कों के बनाए जाने से चाइना चिढ़ा हुआ है, उन सड़कों के काम को पूरा करने की स्पीड को और ज्यादा बढ़ा दिया गया है। चाइना ने ट्रक माउंटेड होवित्जर तैनात कर दी है, तो भारत ने भी अमेरिकी chinook हेलीकॉप्टर की सहायता से हथियारों, होवित्जर व दूसरे साजो सामान को तेजी से बॉर्डर तक पहुंचा दिया है। पिछले दिनों चाइनीज हेलीकॉप्टर्स भारत के बॉर्डर के नजदीक आए तो इंडियन एयरफोर्स ने इन्हें भगाने के लिए सुखोई थर्टी एम के आई जैसे फाइटर जेट्स को उड़ाया। लेकिन इनसे बड़ी एक और खबर अमेरिका की तरफ से आई, जहां उन्होंने भारत को हर तरह की सहायता देने की बात की है, फिर चाहे संभावित लड़ाई के दौरान हथियारों की सप्लाई की बात ही क्यों ना हो। आपने रिपोर्ट देखी ही होगी जहां अमेरिका भारत को जल्दी से जल्दी ताकतवर बनाने के लिए इतना बेचैन है कि जो M H sixty R naval maritime helicopter American navy को डिलीवर करने के लिए तैयार किए थे, उन्हें अब इंडिया स्पेसिफिक एनहेंसमेंट के साथ इसी वर्ष Indian Navy को दिया जाएगा। फाइटर जेट व एयरक्राफ्ट सेक्शन बात करते हैं इजरायली F-16 की। आपको याद ही होगा कि इसी वर्ष जनवरी माह में इजराइल में कई इलाकों में फ्लैश फ्लड आया था, यानी कि एकदम से बाढ़ जैसे हालात हो गए थे। इसी वजह से इजरायली एयरफोर्स के आठ F-16 पानी में डूब गए थे। इन आठ F-16 में से पांच को तो इजराइल के इंजीनियर्स ने जल्दी ही दोबारा उड़ाने लायक बना दिया था, लेकिन बाकी बचे तीन F-16 में बाढ़ के पानी से काफी ज्यादा डैमेज हुआ था। इनको ठीक करने के लिए F-16 की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अमेरिकी लॉकहीड मार्टिन को कांटेक्ट किया गया, लेकिन वो भी इन्हें ठीक नहीं कर सके।
लेकिन इजरायली इंजीनियर्स ने हार नहीं मानी और खुद ही नए तरीके निकालकर इन्हें ठीक कर लिया। वास्तव में इजराइल अमेरिका से जो भी फाइटर जेट खरीदता है, फिर चाहे F-15 हो, F-16 हो या F-35 ही क्यों ना हो, उनमें काफी ज्यादा अपग्रेड्स करके अपने उपकरण उनमें लगाता है। इसी कारण इजरायली इंजीनियर्स को इन फाइटर जेट्स के हार्डवेयर की बेहतरीन जानकारी होती है और इन्हीं के दम पर उन्होंने इन खराब हो चुके F-16 को ठीक कर लिया है। फाइटर जेट सेक्शन में ही बात करते हैं साउथ कोरिया के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट के एफ एक्स की। साउथ कोरिया ने अपने पहले फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट के मॉडल को पिछले वर्ष ही दुनिया के सामने रखा था। इस दो इंजन वाले के एफ एक्स की फाइनल असेंबली की जा रही है ताकि जल्दी ही इसके फ्लाइट टेस्ट शुरू हो सके। इसमें दो जीई के एफ फोर वन फोर इंजन लगेंगे। साउथ कोरिया इस तरह के 120 के एफ एक्स फाइटर जेट को अपनी फोर्स में शामिल करेगा। पहले स्टेज में जो के एफ एक्स प्रोटोटाइप तैयार हो रहे हैं, इनका डिजाइन जरूर स्टेल्थी बनाया गया है, लेकिन इनमें इंटरनल बे को ऑपरेशनलाइज नहीं किया जाएगा, बल्कि इसे एक 4.5 जनरेशन के फाइटर जेट की तरह ही ऑपरेट किया जाएगा। एक बार सभी टेक्निकल इश्यूज को पूरी तरह से ठीक कर लेने के बाद इसको पूरी तरह से स्टेल्थी फाइटर जेट के रूप में डेवलप किया जाएगा। इससे समय से साउथ कोरिया को फाइटर जेट भी मिलते रहेंगे और उनका फिफ्थ जनरेशन का प्रोजेक्ट भी ट्रैक पर रहेगा। वैसे साउथ कोरिया के पास अमेरिकी F-35 के रूप में फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट पहले से मौजूद हैं। भारत भी एमका प्रोजेक्ट के जल्दी डेवलपमेंट के लिए इस स्ट्रेटेजी को फॉलो कर सकता है। फाइटर जेट सेक्शन में ही अमेरिकी एयरफोर्स के बेहद पुराने हो चुके ए टेन thunderbold की बात करना भी बेहद जरूरी है। बेहद पुराने हो चुके और कम स्पीड पर उड़ने वाले इन फाइटर जेट्स को पिछले 5 वर्षों में कई बार रिटायर करने की कोशिश की गई, लेकिन एक्सपर्ट कमेटी ने इन्हें रिटायर ना करने का फैसला किया है। आखिर क्या खास है इन पुराने ए टेन thunderbold एयरक्राफ्ट में? 1976 में सर्विस में जुड़ने वाले ए टेन thunderbold का मुख्य काम इफेक्टिव तरीके से ग्राउंड टारगेट को एलिमिनेट करना व ग्राउंड पर मौजूद अपने सैनिकों को क्लोज एयर सपोर्ट देना। साथ ही यह दूसरे फाइटर जेट को सटीक तरीके से ग्राउंड टारगेट्स को डिस्ट्रॉय करने में भी सहायता करता है। यह मात्र 700 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ता है, लेकिन सिर्फ 5000 फीट की ऊंचाई से यह ए टेन अपनी पावरफुल 30 एम एम कैनन से लगातार अपने सैनिकों का रास्ता साफ करता चलता है। साथ ही अपने 11 हार्ड पॉइंट पर 7250 किलोग्राम तक की गाइडेड मिसाइल्स को लेकर चलता है।
इतनी कम ऊंचाई पर उड़ने की काबिलियत की वजह से दुश्मन के सैनिक इस पर खूब अटैक करते हैं, लेकिन टाइटेनियम से बनी इसकी बॉडी सब कुछ सहन करते हुए हर हाल में अपने मिशन को पूरा करने में सहायता करती है। ए टेन thunderbold एक अटैक हेलीकॉप्टर व एक फाइटर जेट के बीच का ब्रिज एयरक्राफ्ट है, जिसमें दोनों की खूबियां होती हैं। वहीं मिलिट्री एयरक्राफ्ट की बात करें यानी कि awacs aircraft की, तो अभी हाल ही में Pakistan की एयरफोर्स ने अपने सातवें स्वीडन से निर्मित साब 2000 erieye awacs aircraft की डिलीवरी ली है। खास बात यह है कि पिछले साल ही बालाकोट एयर स्ट्राइक के बाद Pakistan द्वारा खरीदा गया यह चौथा awacs aircraft है। इसके अलावा भी Pakistan के पास चार चाइनीज awacs भी हैं, यानी कुल 11 ऐसे एयरक्राफ्ट Pakistan के पास हैं जो लगभग 400 किलोमीटर की दूरी से भारतीय फाइटर जेट्स पर नजर रख सकते हैं। वहीं भारत के पास अभी भी कुल पांच ही awacs aircraft हैं। हालांकि इंडियन एयरफोर्स अगले 10 वर्षों में इनकी संख्या को 20 तक पहुंचाने पर काम कर रही है, लेकिन फिलहाल तो Pakistan हमसे इस कैटेगरी में जरूर काफी आगे है। फाइटर जेट्स की ही बात करें तो एक अमेरिकी फाइटर जेट F-15 जो ब्रिटिश एयरफोर्स के साथ एक ट्रेनिंग मिशन पर था, वह नॉर्थ सी में क्रैश हो गया है। यूनाइटेड किंगडम की तरफ से सर्च एंड रेस्क्यू का काम शुरू कर दिया गया है। जो F-15 क्रैश हुआ है वो एक बेहतरीन फाइटर जेट रहा है। F-15 के नाम एक सौ चार इस टू जीरो का रिकॉर्ड है, यानी कि इसने दुश्मन के 104 फाइटर जेट्स को आज तक गिराया है, लेकिन खुद कभी भी उनका निशाना नहीं बना। F-15 3000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ सकता है और इसकी रेंज भी 4800 किलोमीटर तक है। अब बात करते हैं उस दावे की जो खुद अमेरिकी मीडिया में दिखाया जा रहा है। इस दावे में बात की गई है रशियन प्रेसिडेंट मिस्टर पुतिन की, जिन्होंने ऐलान किया है कि उनका देश एक ऐसे एयर डिफेंस सिस्टम को बनाने के बेहद करीब है जो hypersonic मिसाइल्स को भी ट्रैक करके हवा में ही डिस्ट्रॉय कर सकता है। hypersonic मिसाइल्स की स्पीड आवाज यानी कि साउंड से 5 टाइम्स या उससे भी ज्यादा होती है। यहां पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि इस समय सिर्फ रशिया के पास ही सही मायने में hypersonic मिसाइल्स मौजूद हैं। मिस्टर पुतिन ने 2018 में avangard hypersonic मिसाइल्स को दुनिया के सामने रखा था, जो मैक 27 तक की स्पीड तक भी पहुंच सकती है। इसके अलावा hypersonic कैटेगरी में रशिया के पास एंटीशिप zircon मिसाइल्स के साथ-साथ kinzhal मिसाइल भी है, जिसे 3000 किलोमीटर पर आवर से भी ज्यादा की स्पीड वाले mig-31 पर लगाया गया है। वहीं दूसरी तरफ America इस hypersonic मिसाइल्स की रेस में पिछड़ चुका है और उनके पास एक भी प्रूवन hypersonic मिसाइल मौजूद नहीं है।
दोस्तों, बात करते हैं न्यूक्लियर हथियारों की संख्या की, यानी कितने न्यूक्लियर हथियार भारत व भारत के पड़ोसियों के पास हैं। The Stockholm International Peace Research Institute की ईयर बुक 2020 में खुलासा हुआ है कि जनवरी 2020 तक भारत के पास मात्र 150 न्यूक्लियर हथियार मौजूद हैं, जबकि पाकिस्तान ने 160 ऐसे ताकतवर हथियार तैयार कर लिए हैं। चाइना तो और भी आगे निकलकर 320 न्यूक्लियर हथियार तैयार कर चुका है। चाइना अपनी हर तरह की मिसाइल्स में अब nuclear payload को लगाने में जुटा हुआ है। मौजूदा समय के न्यूक्लियर हथियार कहीं ज्यादा ताकतवर होते हैं और एक बड़े शहर को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। 1945 में जापान के ऊपर हुए न्यूक्लियर अटैक के बाद से कभी इस हथियार को किसी देश पर इस्तेमाल नहीं किया गया है, लेकिन भारत के साथ लगे दोनों देश पाकिस्तान व चाइना, उनके बारे में स्पष्ट रूप से नहीं कहा जा सकता है कि वे न्यूक्लियर हथियार का इस्तेमाल करेंगे या नहीं। वैसे दुनिया में सबसे ज्यादा लगभग 6500 न्यूक्लियर हथियार रशिया के पास हैं। अब बात करते हैं भारत के स्वदेशी apache जैसे अटैक हेलीकॉप्टर की। भारत ने अपने स्वदेशी apache हेलीकॉप्टर की तरह के लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर की सारी टेस्टिंग पूरी कर ली है। ये अटैक हेलीकॉप्टर बेहद खास है। यह हल्का व पावरफुल होने के कारण 21,000 फीट तक की ऊंचाई तक जा सकता है, जिससे इसे सियाचिन जैसे बेहद ऊंचे लड़ाई के मैदानों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसकी मैक्सिमम स्पीड 270 किलोमीटर पर आवर है और यह हथियारों के साथ 550 किलोमीटर तक की रेंज रखता है। इसमें भी apache अटैक हेलीकॉप्टर की तरह पायलट के हेलमेट से कनेक्टेड कैनन लगी हुई है, जिसे पायलट किसी भी डायरेक्शन में पॉइंट करके बुलेट्स फायर कर सकता है। साथ ही इसमें Mistral air to air missiles भी लगी हैं। इसका रडार भी काफी अच्छा है। इसी लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर के बारे में इंफॉर्मेशन आई है कि जल्दी ही ऐसे 15 हेलीकॉप्टर इंडियन आर्मी को मिल सकते हैं। हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड को भले ही कंफर्म्ड ऑर्डर्स नहीं मिले हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने काफी सारे फ्रेम्स बना लिए हैं, जिनसे बहुत जल्दी एक कंप्लीट अटैक हेलीकॉप्टर बनाने में बहुत कम समय लगेगा। खास बात यह है कि 20 मिलियन डॉलर की कीमत वाला यह स्वदेशी apache हेलीकॉप्टर अमेरिकी apache हेलीकॉप्टर से आधी कीमत का है। इस तरह के हेलीकॉप्टर लद्दाख में चाइनीज आर्मी को दूर रखने में बेहद महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। अब बात करते हैं submarines की। फ्रेंच नेवी ने एक नई किस्म की इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का टेस्ट किया है। यह टेस्ट अंडर वाटर लॉन्च के माध्यम से एक सबमरीन से किया गया है। फ्रांस के पास काफी सारी submarines हैं और उनमें से चार सबमरीन्स को इस तरह की लॉन्ग रेंज वाली न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल्स के लिए तैयार किया गया है। ये टेस्ट भी उन्हीं में से एक सबमरीन के द्वारा सक्सेसफुली डेमोन्स्ट्रेट किया गया है। वैसे फ्रांस की सबमरीन्स की ही बात करें तो उनकी एक सबमरीन जो रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए आई थी, उसमें आग लग गई और इसमें 14 घंटे तक आग को बुझाया नहीं जा सका। सबसे ज्यादा चिंता वाली बात यह थी कि यह सबमरीन न्यूक्लियर पावर्ड प्रोपल्शन से चलती है और इसलिए न्यूक्लियर रेडिएशन होने का खतरा बहुत बढ़ गया था, लेकिन समय रहते आग को बुझा लिया गया है और किसी भी तरह का रेडिएशन नहीं हुआ है। बात करते हैं टैंक्स की, तो एक रिपोर्ट आई है जिसमें बताया गया है कि चाइनीज आर्मी हल्के type 15 tank के साथ तिब्बत के ऊंचे पहाड़ी इलाकों में एक अभ्यास कर रही है। type 15 tank हल्के होने के कारण आसानी से ऊंचे इलाकों तक पहुंच सकते हैं, जबकि बड़े और ज्यादा ताकतवर मेन बैटल टैंक इतनी ऊंचाई पर कम ऑक्सीजन होने के कारण ठीक से ऑपरेट नहीं कर पाते हैं। भारत और चाइना के बीच इस समय कई जगहों पर बॉर्डर संबंधी विवाद चल रहा है। चाइना का अपने टैंक्स को लेकर खुलासा करना भारत के ऊपर दबाव बनाने की रणनीति का हिस्सा है। इससे पहले चाइना ने सेल्फ प्रोपेल्ड होवित्जर को भी इन इलाकों में बॉर्डर के नजदीक पहुंचा दिया है। ये अलग बात है कि भारत के ऊपर इन सब का कोई दबाव नहीं पड़ रहा है और भारतीय आर्मी ने भी अपने इलाकों में होवित्जर को तैनात कर रखा है। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में मैं आपकी राय जानना चाहूंगा कि क्यों भारत awacs aircraft के मामले में अपने आप को पिछड़ने दे रहा है और क्या वाकई चाइना लड़ाई करना चाहता है या सिर्फ जानबूझकर नए विवाद पैदा करके भारत को उलझाए रखने की पॉलिसी पर काम कर रहा है। साथ ही अपनी राय में यह भी बताइए कि अमेरिका किस लेवल तक भारत की सहायता कर सकता है। मुझे कमेंट सेक्शन में आपकी राय का इंतजार रहेगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।